ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका कार्यक्रम किसान की बात में। हम सब जानते हैं कि फल और सब्जियां हमारी सेहत के लिए कितनी फायदेमंद हैं। हमारी रोग प्रतिरोधक जो क्षमता है उसको बढ़ाती हैं, बीमारियों से लड़ने की ताकत हमें देती हैं। और भी अगर हम कहें कि एक संतुलित भोजन में इनका बड़ा योगदान है। और अगर बागवानी की हम बात करते हैं भारत की अर्थव्यवस्था में भी, तो उसमें भी पोषण प्रदान करती है और कई फलों और सब्जियों में भारत अग्रणी भूमिका निभा रहा है।
बिल्कुल नीलम, आपने सही कहा, क्योंकि हमारे जो श्रोता हैं वो इस समय इंतजार करते हैं किसान की बात का, और कहीं ना कहीं एक मन में उत्साह होता है कि आज कौन सा नया विषय लेकर के हमारे साथी आने वाले हैं, कौन विशेषज्ञ होंगे, किस विषय में चर्चा रहेगी।
हम्म।
दलहन, तिलहन, दुग्ध, पशुपालन, कृषि, बागवानी, तमाम जो हमारे किसान भाइयों से संबंधित विषय हैं जिसमें कुछ ना कुछ उन्हें ऐसा जानने के लिए मिले कि जो उनके आर्थिक स्तर में परिवर्तन ला दे, उसी विषय को हम सम्मिलित करते हैं कार्यक्रम किसान की बात में।
बिल्कुल सही बात है। जो आज का विषय है वो एक ऐसा फल है जो पूरे भारत में अगर हम क्षेत्रफल के हिसाब से देखें तो वो पांचवें स्थान पर आता है और पोषण के स्थान पर देखें तो आ, लगभग अव्वल उसे कहा जाता है, क्योंकि विटामिन ए सी से भरपूर है, आंखों के लिए अच्छा है और साथ में पाचन तंत्र को मजबूत बनाता है।
जी।
तो ऐसे फल की बात हम कर रहे हैं और वो है पपीता।
बिल्कुल नीलम, आपने सही कहा, क्योंकि पपीता एक ऐसा फल भी है, हमने देखा है कि जब हम डॉक्टर्स के यहाँ जाते हैं, कोई आ, कोई समस्या हो जाती है, बीमारी हो जाती है, तो डॉक्टर पपीता जरूर बताता है, है ना?
हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ।
वो ये जरूर कहेंगे कि आपको खाने में पपीता ले लेना है।
पर हमें ये करना है कि डॉक्टर के पास जाने से पहले पपीता खाते रहना है।
बिल्कुल, क्योंकि हमारा जो स्वास्थ्य है वो इस योग्य ही ना हो कि हम जाना ही ना पड़े, लेकिन फिर भी जब कुछ खाने के लिए ना हो, जब तमाम प्रतिबंध हो गया, पपीता तब भी है, तब एक हाँ, तो एक आशा भी है कि हम कम से कम फल तो खा रहे हैं जो हमारे स्वास्थ्य को सुधार सकता है।
हाँ। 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 तब भी है। हाँ हाँ हाँ।
ये स्वास्थ्य सुधारक फल भी है और इसकी आवश्यकता हमारे शरीर को हमेशा होती है।
जी। हम्म।
तो हमारे कार्यक्रम में हमारे किसान भाइयों के लिए हम आज लेकर के आए हैं कि जो हमारे किसान भाई पपीता की खेती कर रहे हैं उसमें सुधार करें, उसको वैज्ञानिक ढंग से करें, क्योंकि हमारे जो देश के वैज्ञानिक हैं, विशेषज्ञ हैं, दिन प्रतिदिन शोध कर रहे हैं, निरंतर कोशिश रहती है कि किस प्रकार से किसान की आमदनी बढ़े, किसान का विश्वास बढ़े इस कृषि पर, और हम लगातार इसमें आगे बढ़ते रहें।
हम्म हम्म। जी, बिल्कुल सही कहा अमित आपने। पपीता की वैज्ञानिक ढंग से खेती और देखभाल, ये ही है आज का विषय। और आज हमारे साथ जो कृषि वैज्ञानिक हैं डॉक्टर कन्हैया सिंह, आप हैं प्रधान वैज्ञानिक फल विज्ञान संभाग, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली से। और आप भी पपीता की खेती के बारे में कुछ जानकारी चाहते हैं, कोई प्रश्न आपके मन में, वैज्ञानिक ढंग से करने का क्या अर्थ है, कुछ भी आप जानना चाहते हैं तो आप हमसे जुड़े।
जी।
हमारा फोन नंबर है,
हमारा फ़ोन नंबर जो आप हमारे पुराने जो श्रोता हैं वो जानते हैं, लेकिन फिर भी बता दें कि अगर आप हमें कॉल कर रहे हैं, हमारे डॉक्टर साहब से कोई सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमें कॉल करें दो तीन चार दो एक छः ज़ीरो आठ पर। और जो दिल्ली के बाहर के श्रोता हैं वो ज़ीरो वन वन जो दिल्ली का एसटीडी कोड है वो लगाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपका प्रश्न सीधा पहुंचेगा डॉक्टर साहब के पास और उसका समाधान हमारे डॉक्टर साहब स्टूडियो से देंगे।
हम्म जी, तो डॉक्टर कन्हैया आपका बहुत बहुत स्टूडियो में स्वागत है।
धन्यवाद मैम, धन्यवाद।
तो सबसे पहले हम यही जानकारी चाहेंगे कि पपीता की खेती करना किसानों के लिए, बागवानों के लिए कैसे फायदेमंद है।
जैसा कि किसान भाई अभी मैम बता रही थी और भाई साहब भी बता रहे थे, खास तौर से पपीता के गुणवत्ता के बारे में, खास तौर से स्वास्थ्य के प्रति। तो जैसा मैं भी आपको बताना चाहूंगा कि विटामिन ए के लिए आम के बाद ये दूसरे स्थान पर है। सबसे ज्यादा विटामिन की मात्रा जो है पपीता में पाई जाती है और ये विभिन्न प्रकार के आपके जो पेट से संबंधित बीमारियां हैं, पेट से संबंधित
हम्म हम्म
जी जी।
खासतौर से, उसमें बहुत ही ये एक लाभदायक फल है। इवन डायबिटीज के जो शुगर के मरीज हैं उनके लिए भी बहुत ही एक लाभदायक फल है। जहां तक आर्थिक की बात होती है तो बहुत ही कम समय में तैयार होने वाला एक यही फल है जो कि 15 से 18 महीने में आपका पूरा फल आ जाता है और अच्छी आमदनी देता है प्रति हेक्टेयर या प्रति एकड़ इकाई क्षेत्रफल में।
हम्म जी, तो अभी जो हमारे किसान पपीते की खेती के बारे में सोच रहे हैं उन्हें क्या करना चाहिए, सबसे पहला कदम क्या होना चाहिए?
जी। जी मैम, सबसे पहले किसान भाई यदि आप पपीता की खेती करने के बारे में सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने आप खेत का चुनाव कर लें कि आपके किस खेत में आपको पपीता की खेती करनी है।
जी। हम्म जी।
खास तौर से उन्हीं खेतों का चुनाव करें जो समतल हों। समतल कहने का मतलब ये हुआ जहां पे पानी न लगता हो, तो क्योंकि पपीता जो है पानी के प्रति बहुत ही संवेदनशील है, तो ऐसे जगहों पे पपीता को लगाएं जो समतल हो या जहां पे पानी नहीं रुकता है।
हम्म हम्म हम्म
इस तरह से जो है, और मिट्टी जो हो आपकी बलुई दोमट मिट्टी हो जिसका पीएच मान जो है 6 से 7 के आसपास हो और उसमें मिट्टी में उर्वरकता अच्छी मात्रा में उर्वरक की मात्रा पाई जाती हो, उर्वरकता अच्छी हो।
डॉक्टर साहब, एक श्रोता हमसे जुड़ रहे हैं।
या मैम।
हेलो।
जी नमस्कार।
नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम किसान की बात में। सर आप कहाँ से बोल रहे हैं और आप अपना नाम बताएं।
जी धन मैं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ से राजा बात कर रहा हूँ।
जी जी, स्वागत है राजा जी।
जैसा कि बहुत अच्छा आज का टॉपिक है पपीता, जो हम लोग अपने घर पे भी लगा लेते हैं, आसपास जगह होती है। लेकिन सर कभी कभी हम लोग जो है कंफ्यूज हो जाते हैं कि पपीता तो हम अपने हिसाब से लाते हैं कि पपीता इसमें आएंगे।
जी।
अब हमारे पेड़ लगे हुए हैं, लगभग तीन पेड़ हैं जिसमें एक पपीता आ रहे हैं, तो उसे उसके उसी के बराबर हैं, लेकिन उसमें पपीता नहीं आते हैं, जबकि जो है पपीता तो तीनों पेड़ मैंने साथ में लगाए थे।
जी जी। जी।
तो इसमें क्या चुनाव करना जरूरी होता है कि पपीता क्या हर एक पेड़ में नहीं आता है क्या?
पपीता में दो तरह की किस्में होती हैं। एक तो होती है जिसमें कि नर और मादा आते हैं, तो नर वाली जो किस्में होती हैं उसमें नर में फल नहीं आएगा। लेकिन जो दूसरी तरह की जो प्रजातियां होती हैं उसको हम लोग बोलते हैं गानोडाइसियस या उभयलिंगी। उभयलिंगी का मतलब हुआ कि उसमें या तो हर्माफ्रोडाइट फल फूल आएगा या तो मादा फूल आएगा। तो उसमें दोनों में मादा में भी फूल आएगा और हर्माफ्रोडाइट जो उभयलिंगी है उसमें भी फूल आएगा। मतलब क्या होगा कि जो मादा का जो फल होगा वो गोल आकार का होता है और जो हर्माफ्रोडाइट जो उभयलिंगी बोलते हैं उसका फल लंबा होता है। जैसा कि आप पपीता आजकल मार्केट में देखते होंगे बाजार में कि उसमें लंबे लंबे फल भी आते हैं आजकल बाजार में। तो इसलिए किसान भाई हमेशा जब भी आप चुनाव करें किस्मों का तो आप उभयलिंगी किस्मों का या उसको हम लोग बोलते हैं गायनोडायसियस वैरायटी, उनका चुनाव करें जिससे कि हर पौधे में फूल आए और फल आए।
तो बिल्कुल ये तो रहा हमारे जो राजा जी प्रश्न पूछ रहे थे लखनऊ से, उनका जवाब। डॉक्टर साहब, कई बार अभी जो हमारी कार्यक्रम की शुरुआत में आपने बात करी कि हम किस प्रकार मिट्टी का चुनाव करें, हमारे खेत की मिट्टी कैसी होनी चाहिए, लेकिन उस खेत की जो तैयारियां हैं वो हमें किस प्रकार करनी
जी जी। जी जी। हम्म। जब आपने एक बार अपना खेत का चुनाव कर लिया किसान भाई, तो उसको अच्छी प्रकार से उसकी जुताई कर लें। जुताई करने के बाद खेत को समतल कर लें, एक पाटा चला दें, फिर उसमें आप रेखांकन कर लें कि कहाँ कहाँ पे आपको पौधे लगाने हैं। तो जहां तक हो सके पपीता के बारे में हम लोग कहते हैं किसान भाइयों को कि वर्गाकार विधि, मैंने इसको हम बोलते हैं स्क्वायर सिस्टम से आप खेती करें। और पपीता के लगाने का जो दूरी है वो छः फीट बाई छः फीट, मतलब 1.8 इंटू 1.8 मीटर, मतलब लाइन से लाइन की दूरी 6 फीट और पौधे से पौधे की दूरी 6 फीट पे आप गड्ढा खुदवा लें। गड्ढे की जो साइज होगी आपकी वो ढाई फीट बाई ढाई फीट, ढाई बाई ढाई फीट, या आप दो फीट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दो फीट बाई दो फीट बाई दो फीट, दो फीट लंबा, दो फीट चौड़ा, दो फीट गहरा। मिट्टी गहरी खुदाई करके मिट्टी को आप बाहर निकाल लें। और ये खुदाई करने का या गड्ढ गड्ढा खोदने का एक उपयुक्त समय चल रहा है कि जून के लास्ट तक आप गड्ढे खुदाई कर लें, मिट्टी को बाहर निकाल लें और उस मिट्टी में कम से कम 10 किलोग्राम गोबर की सड़ी हुई खाद, ख्याल करें किसान भाई, हमेशा गोबर की सड़ी हुई खाद लाने, या यदि आपके पास केचुआ की खाद हो तो 5 किलोग्राम केचुआ की खाद भी उसमें डाल सकते हैं। यदि आपके क्षेत्र में दीमक की समस्या हो, दीमक की यदि दीमक समस्या है तो आप क्लोरोपाइरीफास नाम की एक दवा आती है, उसकी 20 ग्राम मात्रा लेकर के तो गोबर की खाद, क्लोरोपाइरीफास पूरी मिट्टी में मिलवा लें और मिट्टी मिलवाने के बाद गड्ढे को भरवा दें। यदि बरसात होती है तो ठीक है, नहीं तो आप पूरे बगीचे में, पूरे खेत में आप एक बार पानी लगवा दें, जो कि आप मिट्टी भरे हैं वो पूरी तरह से समतल में आ जाएगी। तो किसान भाई इस समय आप गड्ढे को खुदवा सकते हैं और इस तरह से आप तैयारी कर सकते हैं पौधों के लगाने की।
जी डॉक्टर साहब, ये तैयारी कर रहे हैं किसान भाई और शुरू कर भी देंगे, कई लोगों ने कर भी दी होगी, तो क्या आप प्रजातियों का, किस्मों का कैसे चुनाव करें?
या यही मैं आपसे कहने वाला था कि जब भी आप पौधों पे जाते हैं तो मैंने अभी अभी बताया राजा भाई साहब को कि दो तरह की किस्में होती हैं, एक होती हैं एक लिंगी, दूसरी होती है उभयलिंगी।
हम्म, हम्म। जी जी
तो एक लिंगी किस्मों में होता है कि नर और मादा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट, मतलब आपको चांस है कि पचास परसेंट नर आएंगे, पचास परसेंट मादा आएंगे।
जी जी
उस केस में आपको प्रति गड्ढे तीन पौधे लगाना चाहिए या दो पौधे लगाना चाहिए, जैसे कि हमारा फिफ्टी फिफ्टी चांस होगा कि एक हमारा मादा आएगा, क्योंकि हमको फीमेल चाहिए, फल लेना है तो हमको फीमेल चाहिए।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
और पूरे बगीचे में यदि दस परसेंट नर भी रहेंगे तो वो पर्याप्त है उसको पॉलिनेशन करने के लिए, परागण करने के लिए।
हम्म।
उसमें जो किस्में हैं वो हमारे संस्थान की दो किस्में बहुत ही बढ़िया हैं, एक है आपका पूसा ड्वार्फ, दूसरी है पूसा नन्हा।
जी, जी।
ये दो प्रजातियां हमारे संस्थान के द्वारा विकसित की गई हैं। इसके अलावा और भी वैरायटियां हैं, जैसे कि यहाँ की है पंतनगर की है, पंत Papaya वन है, पंत Papaya टू है, पंत Papaya थ्री है। इसके अलावा कुछ वैरायटियां कोयम्बटूर से निकली हैं, विश्वविद्यालय है वहाँ पे तमिलनाडु कृषि विश्वविद्यालय, उसमें आपकी सी ओ टू है, सी ओ सिक्स है, सी ओ सेवन है, इस तरह सी ओ एट है।
जी। हाँ, हाँ, हाँ।
इस तरह की किस्में हैं जो कि आपको एक लिंगी हैं।
जी।
लेकिन हम किसान भाइयों से ये कहेंगे जब भी आप पौधे लगाने का सोचते हैं तो पपीता के में आप जो है द्विलिंगी या उभयलिंगी जो होती हैं उनको आप चयन करें।
हम्म, हम्म, हम्म।
उसके लिए हमारे संस्थान की भी कुछ किस्में हैं, पूसा डिलीशियस है, पूसा मेजेस्टी है। उसके अलावा बेंगलोर से जो भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान है वहाँ से दो किस्में निकली हुई हैं, एक सूर्या है, एक अर्का प्रभात है।
हम्म, हम्म, हम्म।
कोयम्बटूर से एक प्रजाति है आपकी, उसको बोलते हैं सी ओ थ्री और सी ओ सात है। इसके अलावा कुछ प्राइवेट की हमारे जो नर्सरियां हैं, जो प्राइवेट की जो वो है, उसमें सबसे अच्छी वैरायटी जो इसमें कि भारत के पूरे प्रदेशों में या पूरे क्षेत्रों में उगाई जा रही है, उसका नाम रेड लेडी है, रेड लेडी या सेवन एट सिक्स है।
जी। हम्म, हम्म। हाँ, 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 हाँ।
तो इन इस तरह की किस्मों का चुनाव करके किसान भाई अपने पपीते की खेती कर सकते हैं।
जी।
जहां तक रही बीज दर की मात्रा कितना होना चाहिए, इसका बीज के द्वारा होता है, तो इसका जो है आपका जो उभयलिंगी किस्में हैं तो सौ ग्राम बीज जो है आपका पर्याप्त है प्रति हेक्टेयर के लिए। और यदि आप उसका लेते हैं, एक लिंगी का लेते हैं, तो तीन सौ से पाँच सौ ग्राम आपका बीज चाहिए एक हेक्टेयर के लिए।
एक नीलम, मेरे मन में प्रश्न है कि हम जानना चाहते हैं, जैसे हम घर में पपीता ले आते हैं खाने के लिए,
हाँ, हाँ।
जी जी
तो हमने देखा है कि उसमें बीज निकलते हैं,
जी जी
जी।
तो कई बार हमारे घरों में जो है हम उन्हीं को लगा देते हैं, तो उस पे फल आएगा या नहीं आएगा या वो कैसा, उसके विषय में जरूर जानकारी दें।
जी जी बहुत बढ़िया प्रश्न है। उसमें फल तो आएगा,
जी
हम्म।
ऐसा नहीं कि फल नहीं आएगा, लेकिन जो किस्म आप लाए थे वो किस्म नहीं होगी, क्योंकि इसमें पपीता एक पर परागण की फसल है, क्रॉस पॉलिनेटेड फसल है, तो
जी
हम्म, हम्म।
उसमें परागण कहाँ से गिरा, किस वैरायटी का गिरा, ये आपको नहीं मालूम है। तो जो पौधा तैयार होगा वो उस प्रजाति का या उस किस्म का वो नहीं हो, लेकिन फल आएगा, फल आएगा।
वो जी बिल्कुल, वो एक नई किस्म का ही होगा और वो कैसा होगा?
हाँ, नई किस्म हो सकती है, अच्छी भी हो सकती है, खराब भी हो, सही हो
जी बिल्कुल।
खराब भी हो सकती है।
सकती है।
हाँ, हाँ, हाँ।
जी जी
तो अच्छा सर, जैसा कि आपने तमिलनाडु के विश्वविद्यालय के बारे में भी बताया, वहाँ से भी कुछ, बेंगलोर से भी कुछ किस्में हुई हैं, तो ये क्षेत्रवार अलग-अलग किस्मों का अनुसंधान होता रहता है और वहाँ के किसान अपनाते भी रहते हैं।
जी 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 मैम, जी जी।
जैसे हम पपीता को सोचते हैं कि औद्योगिक रूप से भी एक ऐसी फसल है जिससे किसानों को बहुत लाभ मिल सकता है। एक पपेन जिसके लिए हम बड़े उद्योग के नाम से बहुत विख्यात हो रहा है, इसके बारे में कुछ बताएं डॉक्टर साहब।
एकदम एकदम मैम। या हम्म हम्म हम्म। हाँ, पपेन एक तरह की हम आपसे कहेंगे एक एंजाइम है बेसिकली, और इसको हम लोग बोलते हैं प्रोटोलिटिक एंजाइम।
हम्म हम्म
प्रोटोलिटिक मतलब कि जो वो एंजाइम जो प्रोटीन पर काम करती है, जो प्रोटीन को तोड़ती है, तो इसके लिए ये पपेन आप जो है यूज करते हैं।
जी। हम्म हम्म
और ये पपेन जो पपीता का जो दूध होता है उसी को सुखाने से ये प्राप्त होती है पपेन।
जी। हम्म
इसके लिए सबसे पहले यदि किसान भाई खेती करना चाहते हैं तो किस्मों का चयन कर लें। इसके लिए जो विकसित किस्में हैं या, या कह सकते हैं कि मशहूर किस्में हैं, एक है कोयम्बटूर दो, कोयम्बटूर पाँच और कोयम्बटूर छः, और प्राइवेट की एक किस्म भी है।
हम्म हाँ हाँ।
तो इस तरह से ये किस्में जो हैं आपकी बहुत ही प्रचलित किस्में हैं जिनको कि किसान भाई चयन करके पपेन की खेती कर सकते हैं। थोड़ा सा इसमें आपको जो खेती उसी प्रकार होगी जैसे कि पपीता की खेती होती है, लेकिन इसके जो पपेन को लेने का समय है, जब आपका पपीता माने हम ये कहेंगे कि 80 करीब फल लगने के 60 से 80 दिन का हो जाए, तो मैंने पकने से पहले, ये आप जानिए पपीता का फल जो है लगने के 120 दिन के बाद ऑलमोस्ट पकना शुरू करता है, 120 से 40 दिन।
हम्म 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 जी जी। हम्म हाँ हाँ। जी।
तो आपको 80 दिन के आसपास उस फल का चयन करना चाहिए।
हम्म हम्म
और चयन करने से पहले आपको उसमें एक नीचे प्लास्टिक की या इस तरह से शीशे की जो है ट्रे आती है, पौधे में लगाना पड़ेगा और उसमें आपको फल में चीरा लगाना पड़ता है।
हम्म हम्म हम्म
तो चीरा लगाने के लिए जहां तक हो सके प्रयास करें आप, जो स्टेनलेस स्टील की जो चाकू आती है उसका आप उपयोग करें और ये प्रयास करें कि जो दूध गिरेगा वो उसी ट्रे में ही गिरे, आपका नीचे ना गिरे, या जो पॉलिथीन शीट लगाए हैं उसी पॉलिथीन शीट में ही आपकी वो गिरे।
हम्म गिरे। जी जी जी।
उसके बाद पहली बार चार चीरा लगाएं एक बार, फिर सात दिन के बाद अगेन चार चीरा लगाएं फल में। इस तरह से आपको पूरे फल पे आपको चीरा लगा देना है, जिससे कि अब उसमें कोई जगह न बचे, ताकि हमारा पूरा दूध जो है वो निकल जाए पपीता से।
हम्म
यदि आपका पपेन या दूध सूख जाता है तो प्रयास करें कि आप किसी आ, लकड़ी की जो होती है उससे धीरे से उसको निकाल दें या कांच लें या हटा दें और उसको एक जगह इकट्ठा कर लें।
हम्म हाँ हाँ। हम्म इकट्ठा कर ले।
जी, इकट्ठा करते समय किसान भाई जरा सावधानी दें कि किसी प्रकार का उसमें धूल, मिट्टी या गंदगी उसमें नहीं मिलना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
इकट्ठा करते समय हमेशा उसके हाइजीनिक को मेंटेन करें, स्वास्थ्य को मेंटेन करें और उसके बाद उसको सुखाना पड़ता है। तो जैसे हम लोग होता है कि बाहर धूप में सुखाते हैं तो उसमें चांस रहते हैं कि धूल या इस तरह के कुछ आने के चांस रहते हैं।
जी।
तो प्रयास करें कि जो ड्रायर होते हैं आजकल, जो माइक्रोवेव है आजकल बहुत सारे आ रहे हैं, सुखाने के जो यंत्र आ रहे हैं या सोलर वाले आ रहे हैं, तो उसमें सुखाने का प्रयास करें, जिससे कि बंद जगह पे सुखाएं ताकि उसमें किसी प्रकार की गंदगी नहीं मिलना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म
हम्म।
जी डॉक्टर साहब, जो लोग पहले से पपेन के लिए कर रहे हैं वो तो ठीक है, काफ़ी कुछ समझते होंगे, लेकिन अगर जो पहली बार शुरू करना चाहते हैं तो उन्हें अपने आसपास से पूरी कृषि विज्ञान केंद्र या बागवानी क्षेत्र से पूरी जानकारी लेकर ही शुरू करना चाहिए कि उसके लिए मार्केटिंग भी कहाँ पर है।
जी। जी। एकदम। सबसे इंपॉर्टेंट है। आपने अच्छा आपने बोला मैम, सबसे ज़रूरी है उसकी बाज़ार।
जी। हम्म।
बाज़ार देख लें कि आपके बाज़ार कहाँ पे उसकी उपलब्धता है, जहाँ पे कि अपना प्रोडक्ट या अपना जो पपेन है हम ले जाकर के बेच सकें।
हम्म। हम्म।
जानकारी तो आपका कृषि विज्ञान केंद्र, किसी विश्वविद्यालय, भारतीय किसान परिषद के जितने भी संस्थान हैं जहाँ पे कि उद्यानिकी है, वहाँ से भी आपको जानकारी प्राप्त हो सकती है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है वहाँ की किस्में, कौन सी किस्में को लगाना है आपको, और इसके बाद जो है कौन सी तरह की जो है कहाँ पे आपको बेचना है, ये इंपॉर्टेंट है।
जी जी बिल्कुल, हम इसके बाद डॉक्टर साहब आपसे ज़रूर पूछेंगे कि नर्सरी कैसे तैयार करनी है इसके लिए।
जी मैम, जी।
और आइए सुनते हैं एक संदेश।
जोखिम से निकल कर फसल आए सुरक्षित हो जाए। फसल बीमा से हर किसान अब आत्मनिर्भर हो जाए।
संकट के समय प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना किसानों के लिए वरदान है।
अब सूखा पड़े या बाढ़ आ जाए कोई डर नहीं। अब ओले पड़े या कीट पतंगे फसल खा जाएं कोई फिक्र नहीं। क्योंकि हमने लिया है प्रधानमंत्री फसल बीमा।
बुआई से फसल कटाई तक हर जोखिम का दावा, न्यूनतम प्रीमियम पर अधिकतम भुगतान का वादा.
योजना से हर साल जुड़ रहे हैं पाँच करोड़ से ज्यादा किसान. अब आपकी है बारी.
नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में स्वेच्छा से करा सकते हैं पंजीकरण.
फसल बीमा पोर्टल या फसल बीमा ऐप द्वारा भी कराया जा सकता है पंजीकरण।
प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना आपकी फसलों का संपूर्ण सुरक्षा कवच कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय।
साथियों, आप सुन रहे हैं कार्यक्रम किसान की बात सौ दशमलव एक मेगा हर्ट्ज पर आकाशवाणी एफएम गोल्ड चैनल पर। हमारे साथ स्टूडियो में आज पपीता की वैज्ञानिक ढंग से खेती और देखभाल, इस पर चर्चा करने के लिए विशेषज्ञ हैं डॉक्टर कन्हैया सिंह, जो कि प्रधान वैज्ञानिक हैं फल विज्ञान संभाग, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा, नई दिल्ली से। नीलम, हम कोशिश करते हैं कि हमारे जो श्रोता हैं वो हमारे कार्यक्रम में जुड़े रहें, बात करते रहें और अपने जो भी कोई उनकी समस्या है उसका समाधान लें, या जो नए कृषक हैं जो खेती करना चाहते हैं पपीते की, उनकी भी कोई मन में इच्छा है, कोई ऐसी जिज्ञासा है तो वो अवश्य पूछें। नंबर आपको एक बार फिर बता देते हैं, हमारा आप नंबर नोट कर लीजिएगा, two three four two one six zero eight. और जो दिल्ली के बाहर के श्रोता हैं वो जीरो वन वन दिल्ली का एसटीडी कोड लगाना बिल्कुल ना भूलें। हम भी तैयार हैं, डॉक्टर साहब भी बैठे हैं और बात के लिए।
जी। जैसे कि हमने कहा था कि हम इस संदेश के बाद डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहेंगे कि पपीते के लिए नर्सरी कैसे तैयार करनी है और क्या सावधानियां रखनी है।
जी जी।
आजकल हम लोग नर्सरी जो है पॉलिथीन के बैग में कर रहे हैं। पहले हम लोग जो है उठी हुई क्यारियां बनाते थे मिट्टी की, उसमें डालते थे, लेकिन किसान भाई अब प्रयास आप ये करें, क्योंकि होता क्या है कि शुरू में जब हम मिट्टी में करते थे, नर्सरी लगाते हैं, तो उसमें बहुत सारे रोग आने के चांस रहते हैं, खासतौर से गल का रोग, जिसके हम लोग कहते हैं डैम्पिंग ऑफ। लेकिन यदि आप पॉलिथीन की थैलियों में करते हैं तो केवल वही पौधा प्रभावित होता है यदि रोग आता है तो। तो सबसे पहले आप पॉलिथीन की थैलियाँ ले लें, जिसकी जो आकार होगा वो छः इंच बाई चार इंच की एक काली पॉलिथीन थैलियाँ ले लें। उस थैलियों में आप पहले से बना हुआ छेद मिलता है, यदि छेद ना हो तो आप उसमें किनारे किनारे थोड़ा छेद कर लें, एक, एक, एक नीचे की तरफ छेद कर लें। और उसमें यदि आपके पास हल्की मिट्टी है तो आप आधी मिट्टी और आधी गोबर की खाद दोनों को बराबर मात्रा में मिला करके और खूब भुरभुरी बना लें, खूब भुरभुरी बना लें और बनाने के बाद उसमें अच्छी प्रकार से भर दें। यदि आपकी मिट्टी भारी है तो एक तिहाई मिट्टी, एक तिहाई गोबर की खाद और एक तिहाई जो है बालू, सैंड जिसे हम बोलते हैं, उन तीनों को मिला लें, जिससे कि आपकी मिट्टी हल्की रहे, क्योंकि भारी मिट्टी में जमाव कम होने के चांस होते हैं, इसलिए जहां तक हो सके कि आप हल्की मिट्टी कर लें। यदि आपको इनके अलावा बाजार में आजकल कृत्रिम, हम उसको बोलते हैं कृत्रिम रूटिंग मीडिया, बहुत सारे माध्यम आ गए हैं, तो उसमें सब, सबसे जो मशहूर है मीडिया वो है आपकी कोकोपिट, वर्मिकुलाइट, परलाइट। कोकोपिट क्या है? कोकोपिट एक नारियल का बुरादा है आपका, जो नारियल खाते हैं हम लोग, उसका जो ऊपर का जो होता है छिलका, उसी को चॉप करके बनाते हैं। तो दो भाग नारियल का बुरादा ले लें, एक भाग वर्मिकुलाइट ले लें, एक भाग परलाइट ले लें। वर्मिकुलाइट और परलाइट जो होते हैं ये नमी को, पानी की नमी को सोखे रहते हैं, इसलिए आपको बार बार पानी देने की आवश्यकता नहीं होती है।
हम्म हम्म हम्म।
और यदि आपको लगता है तो आप उसको एक भाग जो है आप वर्मी कंपोस्ट, केचुआ की खाद भी आप उसमें मिला सकते हैं। पूरे मिश्रण को मिला करके अच्छी प्रकार उसमें भर लीजिए और प्रयास करिए कि प्रति गड्ढे में एक या दो बीज जो है शाम के समय लगाइए और लगाने के बाद उसमें हल्की सी फव्वारा से सिंचाई कर दीजिए, जिससे कि आपके जमा होने में सुगमता रहेगी, अच्छी तरह से जमा हो जाएगा। और इसके लिए किसान भाई प्रतिदिन सुबह सुबह आप जो है फव्वारे से उसमें पानी लगाएं, हल्का पानी लगाना है आपको, बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगाना है। और कम से कम आठ से दस दिन, यदि जो ये मौसम चल रहा है खासतौर से जुलाई के महीने में, इसके लिए उचित तापमान जो चाहिए पपीता की बीज जमाव के लिए वो तीस से बत्तीस डिग्री सेल्सियस है, तीस से बत्तीस डिग्री सेल्सियस। तो यदि ये तापमान होगा तो आपका दस से बारह दिन में जमाव हो जाता है। लेकिन यदि थोड़ा जमाव, यदि ठंडक ठंडक पड़ती है या तापमान कम होता है तो ये कम से कम पंद्रह से बीस दिन भी ले लेता है।
हम्म हम्म।
तो उसी के अनुसार किसान भाई आप अपने लगाने के अनुसार कब आपको लगाना है, कौन से समय पर लगाना है किसान भाई, उसके पैंतालीस से साठ दिन पहले आपको नर्सरी डालनी है।
हम्म। अभी क्या समय है इसके लिए?
अभी यदि हाँ, उन किसान भाइयों को हम सलाह देंगे कि जिनको कि जुलाई अगस्त में प्लांटिंग करनी है, जुलाई के लास्ट में करनी है या अगस्त में करनी है, तो वो किसान भाई अभी से नर्सरी डालना शुरू कर दें।
जी।
एक तरफ नर्सरी आपकी जमा हो जाए तो अपने खेतों में गड्ढे खुदवाने का कार्यक्रम भी आप शुरू कर दें जुलाई के लास्ट में।
जी।
जिन किसान भाइयों को अक्टूबर में लगाना है, एक क्षेत्र ऐसे होते हैं जहाँ पे कि पानी बहुत ज्यादा बरसता है, तो यदि पानी उनका खत्म हो जाता है तो अक्टूबर से नवंबर तक, पंद्रह नवंबर तक लगाते हैं, तो वो किसान भाई जुलाई के लास्ट में अपनी नर्सरी डालना शुरू कर दें।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म।
और एक जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडक पड़ती है उन क्षेत्रों में हम लोग कहते हैं कि आप फरवरी से मार्च में प्लांटिंग करें।
हम्म हम्म।
तो फरवरी मार्च से प्लांटिंग के लिए आपको दिसंबर के अंतिम महीने में, अंतिम सप्ताह में आपको नर्सरी डालना शुरू कर देना चाहिए। आप सीधी सी बात जानिए कि जब भी आपको लगाना है आपको 45 से 60 दिन पहले नर्सरी डाल देनी है, क्योंकि 45 से 60 दिन पुराना पौधा हम ट्रांसप्लांट करते हैं, जिसकी की हाइट या जिसकी लंबाई कह सकते हैं आप 12 से 15 सेंटीमीटर होना चाहिए।
हाँ हाँ। 12 से 15 सेंटीमीटर जब वो ऊंचाई हो गई, उसके पौधा बन गया, तो फिर रोपाई के लिए वो तैयार है।
ओ, जी तैयार है, या मैम रुपाई के लिए तैयार है।
आ, तो फिर रोपाई करते हुए अभी हमें क्या करना है? उन गड्ढों के में जो हमने खोद के रखे हुए हैं, अब उसमें और क्या काम करना है और रोपाई कैसे करनी है?
हाँ, जैसा हम आपको बता चुका था कि गड्ढे ऑलरेडी खुदाई हो चुके, गोबर खाद मिल गई, हमने उसे पानी लगा दिया।
जी जी जी।
उसके बाद जो पौधे हमारे पॉलिथीन की थैलियों में तैयार हो चुके हैं, जिसको हम कह रहे हैं कि बारह से पंद्रह सेंटीमीटर के हाइट के हो गए, उन पौधों को ले जाएंगे वहां और गड्ढों के बीचों बीच, ठीक गड्ढे के बीचों बीच उसको जो है थैली को फाड़ करके और उतना ही भाग, जितना भाग कि उसका ऊपर था उतना ही भाग जो है वो ऊपर रहेगा और उसको जो है हम लोग जो है गड्ढे में लगाएंगे।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
और उस गड्ढे में प्रयास करेंगे कि शाम के समय पौधों को लगाएं और लगाने के तुरंत बाद हल्की सी आप जग के द्वारा या मग के द्वारा हल्की सी आप सिंचाई कर दें, थोड़ा सा उसके थाला बना दें जिससे कि हम उसको हल्की पानी दे सकें उसको। किसान भाई
जी, तो डॉक्टर साहब ये तो बात रही कि रोपाई करते समय हमें जो ध्यान रखना है वो बहुत ही एक ऐसा समय है कि जब हम बिल्कुल स्टार्टिंग कर रहे हैं तो बहुत ध्यान देना चाहिए।
हम्म
जी जी जी। एक श्रोता हमसे जुड़ रहे हैं अमित।
जी हेलो।
राजेश बोल रहा हूँ।
जी जी राजेश जी, प्रश्न पूछिए।
सर ये पूछना था कि बीज जो लगाते हैं उसका नर्सरी कैसे तैयार करेंगे?
अभी मैं राजेश जी बता ही रहा था नर्सरी के बारे में कि आप इसके लिए राजेश जी एक पॉलिथीन की थैलियां आती हैं छः इंच बाई चार इंच की, पॉलिथीन की थैलियां ले लें और उन थैलियों में छेद होगा, यदि छेद नहीं होगा तो आप थोड़ा छेद कर लें नीचे की तरफ से और साइड से भी। और हम अभी बता रहे थे कुछ रूटिंग मीडिया आ रही हैं, दो भाग कोकोपीट, एक भाग वर्मिकुलाइट, एक भाग परलाइट, तीनों मिला करके बढ़िया से अच्छी प्रकार और उस थैलियों में भर लें। और थैलियों में भरने के बाद एक बीज या दो बीज जो है आप थैलियों में डाल करके हल्की सी सिंचाई कर दें। और जब ये पौधा आपका 45 से 60 दिन का हो जाए तो आप ये पौधा आपका तैयार हो गया है पौधे को फील्ड में लगाने के लिए।
जी, एक अन्य श्रोता जुड़ रहे हैं हमसे।
हेलो
हेलो नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार जी, नमस्कार
नमस्कार जी, स्वागत है कार्यक्रम किसान की बात में। आप प्रश्न पूछें और अपना नाम बताएं।
मैं राजन बोल रहा हूँ बुंदेलखंड से। मैं ये पूछना चाहता हूँ सर कि हमने कुछ पपीता लगाए थे तो उसमें दो पेड़ निकले मादा के, तो नर नहीं है तो उनका परागण सही नहीं हो पाता, तो फल कम लगते हैं।
जी, हम्म
तो कोई कृत्रिम परागण की विधि है सर?
कृत्रिम परागण के यदि आपके पास नर का पौधा हो, यदि आपके खेत के आसपास नर के पौधे के पपीता एक पर परागण की है तो 500 मीटर के दूरी पर भी नर होगा ना, तो परागण उसमें हो जाता है।
हाँ। अच्छा।
ठीक है, यदि फिर भी आप कुछ करना है तो यदि आपका नर का पौधा है तो नर का जो फूल, जैसे मान लीजिए नर का फूल आज आया, ठीक है, तो उस फूल को आप तोड़ लें और वहां पे ला करके जो आपका ये मादा का जो फूल होगा
हाँ। जी। हाँ हाँ। जी।
हाँ।
मादा का फूल जैसे खिले या ठीक खिलते समय ही उसको उसमें मादा के फूल में हल्का सा डाल करके एक हिला दे बस खाली उसको।
जी। ठीक ठीक।
और, और कैसे जानेंगे कि ये परागण लायक है कि नहीं नर वाला? अपने उसको थोड़ा अपने इस पे हथेली पर झाड़िएगा।
हाँ।
यदि उसमें से हल्का पीला पीला यदि छोटा छोटा गिरेगा परागकण उसको हम बोलते हैं परागकण पॉलन ग्रेन्स यदि वो गिरेगा तो ये मालूम हो जाएगा आपको कि इसमें परागण है।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
यदि परागण नहीं गिरता है तो आपका पॉलिनेशन नहीं होगा। तो आप उन्हीं को चुनिएगा जिसमें परागण होगा।
ठीक।
जी आ, डॉक्टर साहब हम बात कर रहे थे कि कैसे रोपाई करनी है और पोलोथीन हटा दिया हमने और उसमें रोपाई कर दी लगा दिया।
जी जी। पौधे को लगा दिया है?
अब क्या उर्वरक प्रबंधन क्या करना है हमें?
यस। अब हमको जो है उर्वरक जो है पपीता लगाने के दो महीने के बाद हम लोग कहते हैं कि पपीता लगाने के ठीक हर दो महीने के बाद मतलब कि आपको खाद देनी है।
जी जी। हम्म।
तो इसका खाद की जो मात्रा होगी पहले ये आप जान लें, यूरिया होगी 600 से 800 ग्राम, डीएपी होगी 400 से 400 ग्राम और पोटास हो जाएगी, म्यूरेट ऑफ पोटास हो जाएगी 800 ग्राम।
हम्म हम्म। जी। जी। हाँ जी।
और इस पूरे मात्रा को छह बराबर भागों में बांट करके और हर दो महीने पे हर दो महीने पर आपको डालना है।
हम्म हम्म हम्म।
और डालना कैसे है, पपीता के पौधे से थोड़ी दूर, जैसे मान लीजिए कि दो महीने का पौधा है तो हर पंद्रह सेंटीमीटर, यदि आपका बड़ा होता जाएगा तो उसके अनुसार एक से डेढ़ फीट की गोलाई में आपको ये खाद की मात्रा को हर दो महीने के अंतराल पर डालनी है।
हाँ हाँ। जी।
और डालने के बाद आप हल्की सिंचाई कर दें। इसके अलावा किसान भाई, पौधे के लगाने के चौथे महीने में और आठवें महीने में जिंक सल्फेट पाँच ग्राम एक लीटर पानी में और बोरान या बोरिक एसिड या बोरेक्स एक ग्राम एक लीटर पानी में चौथे और आठवें महीने में इसका भी छिड़काव करने से पौधों की गुणवत्ता में अच्छी वृद्धि होती है, ऐसा पाया गया है।
हम्म हम्म। हम्म।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, और कार्यक्रम में अब समय भी है, चलते चलते ये भी हमारे श्रोताओं को बताना जरूरी है कि कौन कौन से रोग हैं जो इस फसल में आ जाते हैं और उनसे कैसे बचाव किया जा सकता
जो सबसे जो घातक रोग है आपका, मैं उसको उस पर आता हूँ कि सबसे पहले ये आपका रिंग स्पॉट वायरस है। ये जो कि विषाणु रोग है जो कि पौधे में कीड़े के द्वारा फैलता है। तो सबसे पहले किसान भाई इस रोग को रोकने की, इसका लक्षण ये है कि इसकी पत्तियां, एक तो लीफ कर्ल है जिसकी पत्तियां एकदम कुकुड़ जाती हैं या एकदम कर्लिंग हो जाती है उसमें, और एक होती है जिसमें कि हम कहते हैं कि मोजैक हो जाता है, पत्तियां पीली पीली हो जाती हैं। इन दोनों को लीफ कर्ल और रिंग स्पॉट वायरस को कंट्रोल करने के लिए कीड़े की रोकथाम करना बहुत जरूरी है किसान भाई। उसके लिए जो है आप जो है दवा आती है हमारी, एक रोगार आता है दो एम एल दवा एक लीटर पानी में, या इमिडाक्लोप्रिड आता है कॉन्फिडोर तीन एम एल दवा दस लीटर पानी में, इसका छिड़काव जो है आप करीब तीस से पैंतालीस दिन के अंतराल पर इन दवाओं का छिड़काव करते रहें, जिससे कि इन रोगों का निदान हो सके।
जी आ, डॉक्टर साहब बहुत महत्वपूर्ण जानकारी जो आपने दी है, मुझे लगता है बहुत फ़ायदा मिलेगा हमारे बागानों को। और इसी के साथ हम अनुमति चाहते हैं सुनने वाले सभी दोस्तों को नमस्कार।
जी जी। हाँ, नमस्कार नमस्कार।
है।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।